दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं बोलती बंद करा देने वाली बिहारी न्यूज एंकर अंजना ओम कश्यप के बारे में बड़े से बड़ाराजनीतिक सुरुमा चाहे कितना वी वाचाल क्यों ना हो उनका अंजना के सामने टिकना मुश्किल है नहीं नमुम्किन होता है अंजना अपने पत्रिकारिता और योगता के बल पर किसी भी राजनेता और सेलिब्रिटी की सिट्टी पिट्टी गुम कर देती है चाहे उनकी पत्रिकारता में किसी दल विशेश का समर्थन देखता हो लेकिन आप उनकी शम्ता और योगता पर कभी भी स्वाल नहीं उठा सकते जी हाँ आज हम एक ऐसे महिला पत्रकार के बात कर रहे हैं जो कड़ी मैनत और दबंग अंदाज के दम पर अपनी अलग पेचान बनाने में काम्याब रही हैं अंजना ओम कश्चप का जनम 12 जून 1905 को जहरखंड की राजदानी राची में हुआ था उनके प्रिवार की जड़े बिहार के आरा शहर में है इनके पिता का नाम ओम प्रकास्तिवारी है जो पूरु मेरक शादिकारी थे अंजना बुमीहार ब्रामन प्रिवार से हैं वैं पूरु रक्षा अधिकारी स्वर्गी है डाक्टर ओम प्रकास्तिवारी की बेटी है उनके पिता बिहार से हैं और उनकी मा भी बिहार स्रिफ शे है अंजना का एक भाई भी है अंजना की शादी आई-पी ऐसा अधिकारी म कॉलिज के दिनों में ही अंजना की मुलकात मंगेश से हो गई थी और दोनों वहीं से एक दूसरे के करीब आ गए थे अंजना ने अपनी प्रारंबिक पढ़ाई राची शहर के लोरेटर कॉनवेट स्कूल में पूरी की सकूली शिक्षा पूरी होने के बाद मैडिकल कॉलेज से सिविल प्रिक्षाओं में उपस्तित हुई लेकिन दुरुबागे से दोनों बाद इंट्रूओं में एस अफल लई अंजना की यूपी एसी प्रिक्षा की त्यारी के दुरान राष्टिया और अंतराष्टिया मूद्यों पर उनकी अच्छे पकड़ दी जिससे अंजना पर आखो देखिशों में एक पत्रकार के रूप में की थी उसी वर्षों ने दूरदर्शन में पने पत्थ से इस्तिफा दे दिया और जी न्यूज में शामिल हो गई उन्जना आज तक पर अपने हला स्पिकिंग प्रोग्राम और अपनी दमदार और बोल्ड आवाज के ल झाल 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 झाल